जय हिंद दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं हेडक्वार्टर वेस्टर्न कमांड भर्ती 2020 के बारे में, जो कि रिसेंटली जारी की गई है और जिसमें कि 10वीं पास या फिर अनपढ़ कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी जो आप वीडियो में PDF check कर पा रहे हो, ये आपका DAVP official website की तरफ से जारी किया गया है। ये एक ऐसी वेबसाइट है जो कि जॉब एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराती है, बेसिकली आपको जॉब अपडेट देती है। तो यहीं पर ये PDF डाला गया है और ये जो आपकी ये भर्ती होने वाली है ये आपकी टेम्परेरी बेसिस है और शुरुआती जो आपका टेम्परेरी बेसिस रहेगा वो 124 दिनों का होने वाला है। यहाँ पर जो आपकी पोस्ट निकाली है वो आपकी मेट्स एंड अदर सिविलियंस की है, जिसके लिए 34 पद है, पोर्टर्स के लिए 360 पद है और सफाई वाला के लिए 6 पद है, जो कि कुल मिलाकर के हो जाते हैं 400 पद। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर बोला गया कि should be citizen of India with domicile of Himachal Pradesh green zone only. Basically यहाँ पर आपका हिमाचल प्रदेश का निवासी होना जरूरी है। आप ये भी कह सकते हो कि इसमें हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे और आपकी उम्र 18 से 40 साल के बीच रहनी चाहिए, जो कि काउंट की जाएगी 7 अगस्त 2020 तक। इसी के साथ individually should be medically fit and should not be suffering from any contagious disease, यानी कि आपका फिट होना जरूरी है। साथ ही आपको कोई ऐसी बीमारी नहीं होनी चाहिए जो कि छूने से फैलती हो। फिर यहाँ पर individually should be in possession of voter ID card, ration card, Aadhaar card, certification from village panchayat, यानी कि आपका इनमें से किसी एक कार्ड के अंदर नाम होना जरूरी है। Should not have undergone any imprisonment, local police station certificate to this effect to be brought by the individual at the time of recruitment, यानी कि आपके ऊपर कोई केस नहीं होना चाहिए और इसके संबंध में आपको वहां पर पुलिस वेरिफिकेशन की एक रिपोर्ट भी लगानी होगी जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, क्योंकि इसमें आपका कोई एग्जाम नहीं है, एक सीधी भर्ती है। यहाँ पर जो आपका पैलेस ऑफ टेस्ट या फिर इंटरव्यू आपका इस लोकेशन पर रहने वाला है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। इसी के साथ date and time of interview यहाँ पर आपका दिया जा रहा है। आपका जो टाइम है वो आप देख लीजिए और 7 अगस्त से लेकर 10 अगस्त 2020 के बीच आपका इंटरव्यू होगा, यानी कि 7 से लेकर 10 तक चलेगा। पांचवें पॉइंट के अंदर यहाँ पर आपको फोटोग्राफ कलर के बारे में बताया कि कितने फोटो होने चाहिए और यहाँ पर नीचे आपको बाकी की जानकारी भी देखने को मिल पा रही है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको इंटरव्यू के ऊपर लेकर के जाने हैं। फिर आता है इंटाइटलमेंट्स, यानी कि वेजेस एंड अलाउंसेस। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि किस पोस्ट पर आपको एग्जैक्टली क्या सैलरी दी जाएगी टोटल मिला करके। तो यहाँ पर जो आपकी मेट और अन्य जो पद है इन पर जो आपको सैलरी मिलेगी वो आपको 24,729 रुपये .84 मिलेगी। पोर्टर पर आपको 24,729.84 और इस पर भी आपको सेम सैलरी ही दी जाएगी। बट यहाँ पर जो आपका DA और जो अलाउंसेस है उनमें थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंजेस हो सकता है, बाकी आपको सेम सैलरी दी जाने वाली है। यहाँ पर कुछ और पॉइंट देखने को मिल पा रहे हैं, आप चाहे तो इनको भी रीड कर सकते हैं, जिससे कि आपको जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या फिर जिस दिन आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो उसके ऊपर कोई भी प्रॉब्लम न आए। तो दोस्तों ये थी आपकी हेडक्वार्टर वेस्टर्न कमांड भर्ती 2020 के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ उस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने YouTube channel GyanDev host को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।